Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे संतरे के हलवे की रेसिपी। ये रेसिपी बिल्कुल नई और यूनिक है, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो देखिए, हमने यहाँ पर तीन संतरे ले लिए हैं। इन संतरों को हम पहले छील लेंगे और छीलने के बाद इसकी जो अंदर की स्किन होती है उसे भी निकाल कर इसके सारे बीज निकाल लेंगे, यानी कि हमें इसका पल्प अलग कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने संतरों में से इसका पल्प अलग कर लिया है और हमने जो पल्प अलग करके रखा हुआ है उसे हम एक पैन में ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप पानी। तो पानी ज़्यादा मत ऐड कीजिएगा, बस आधा कप पानी बहुत है। और अब हम इसे कवर करके लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकाएंगे और बीच में हम इसे एक बार चेक कर लेंगे, नहीं तो नीचे दाग लग जाएगा। और दूसरी तरफ हम एक पैन में ऐड कर देंगे आधा कप देसी घी और घी को मेल्ट होने देंगे। घी गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप सूजी यानी कि रवा और लगातार चलाते हुए घी में इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे। और जितना अच्छे से हम इसकी भुनाई करेंगे उतना ही बढ़िया हमारा हलवा बनकर तैयार होगा। अभी हमें इसे भूनते हुए सिर्फ पाँच मिनट हुई है। आप देखेंगे कि सूजी का कलर थोड़ा चेंज होने लगा है, लेकिन अभी भी हम इसे तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर लाइट गोल्डन ना हो जाए। तो देखिए, यहाँ पर हमें इसकी भुनाई करते हुए दस मिनट हो चुकी है। तो लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट तक भूनने के बाद आप देखेंगे कि सूजी का कलर लाइट गोल्डन होने लगा है। और दूसरी तरफ हमने जो संतरे का पल्प बॉईल करने के लिए रखा हुआ था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको हमने अच्छे से बॉईल कर लिया ताकि ये सॉफ्ट हो जाए और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको संतरे पसंद है तो आप इस तरह से इसका हलवा बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है और ये खट्टा मीठा संतरे का हलवा बहुत ही बढ़िया बनता है। और रेसिपी को ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो पल्प को हमने सूजी के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया और अब हम इसमें एक कप पानी ऐड करके इसे मिला लेंगे। अभी हमें इसमें पानी ऐड किए हुए सिर्फ दो मिनट हुई है। तो आप देख सकते हैं कि सूजी ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। तो जितनी हमने सूजी ली है उतनी ही हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा रखना हो तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेंगे।
तो चीनी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें फूड कलर ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर हलवे को बढ़िया सा कलर देने के लिए orange फूड कलर लिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो स्किप कर दें। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि चीनी मेल्ट होने के बाद चीनी ने पानी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। तो इसका पानी सूखने तक हम इसे लगातार चलाते हुए कुछ देर तक और पकाएंगे। तो यहाँ पर इसका पानी सूखने तक हमने इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक और पका लिया है। और आप देखेंगे कि हलवे में से घी भी रिलीज़ होने लगा है। तो इस स्टेज पर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। तो ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी ले सकते हैं। हमने दो टेबलस्पून जितने बादाम और पिस्ते लिए हैं। साथ ही में फ्लेवर के लिए एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लो फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए हलवे को और पका लेंगे। ड्राई फ्रूट्स, इलायची पाउडर ऐड करने के बाद हमने इसे दो मिनट के लिए और पका लिया। साथ ही में हमारा संतरे का हलवा बनकर बिल्कुल तैयार है। गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे सर्व कर लेंगे। हलवे को सर्व करने के बाद हम गार्निशिंग के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और टूटी फ्रूटी ऐड कर देंगे। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान, सिंपल और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।